नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
डुमरी उपचुनाव थम गया चुनाव प्रचार का शोर। रविवार 3 सितंबर 2023 की शाम 5 बजे चुनाव प्रचार का शोर थम गया है। अब प्रत्याशी और उनके समर्थक घर घर जाकर मतदाताओं से अपने पक्ष में मतदान करने की अपील करेंगे। मालूम हो कि डुमरी, नवाडीह और चंद्रपुरा के कुल 373 बूथों पर आगामी 5 सितंबर को वोटिंग होगी। वहीं 8 सितंबर 2023 को काउंटिंग है। बता दें कि पूर्व शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के निधन के बाद डुमरी विधानसभा सीट पर 5 सितंबर को उपचुनाव होने वाला है। उपचुनाव के लिए 10 अगस्त को नामांकन प्रक्रिया शुरू हुई थी। नाम वापस लेने की तिथि समाप्त होने के बाद कुल छह प्रत्याशी चुनाव मैदान में रह गए थे। चुनाव प्रसार का समय खत्म होने के बाद राजनीतिक जानकारों का मानना है कि इस उपचुनाव में मुख्य मुकाबला आईएनडीआईए की प्रत्याशी पूर्व मंत्री जगरनाथ महतो की पत्नी बेबी देवी और एनडीए की प्रत्याशी यशोदा देवी के बीच होने का आसार है। चुनाव प्रचार के दौरान राज्य के मुखिया हेमंत सोरेन सहित राज्य के आधा दर्जन से अधिक मंत्री सहित सत्ताधारी दल के कई विधायक व नेता और राजग के प्रत्याशी की तरफ से तीन पूर्व मुख्यमंत्री, केंद्रीय मंत्री व अन्य विधायक ने चुनाव प्रचार में हिस्सा लिया था। Jharkhand में एक बार फिर से किसानों के बीच बांटे जाएंगे ट्रैक्टर। राज्य में एक बार फिर से किसानों को ट्रैक्टर बांटने की तैयारी हो रही है। इस पर करीब पचासी करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा। राज्य में पाँच साल पूर्व किसानों को ट्रैक्टर बांटा गया था। उस वक्त ट्रैक्टर वितरण तकनीकी विवाद में पड़ गया था। इसमें कई अधिकारियों के खिलाफ जांच कराई गई थी। यह मामला अभी भी चल रहा है। इस बार मुख्यमंत्री ट्रैक्टर वितरण के नाम से कृषि विभाग स्कीम ला रहा है। ट्रैक्टर का वितरण Jharkhand machinery tools testing centre के माध्यम से होगा। इसके लिए प्रस्ताव भी वहां से तैयार कराया गया है। यह विभाग के माध्यम से सचिवालय को भेजा जा रहा है। बता दें, जेएमटीटीसी के सीईओ आरपी सिंह की सेवा बढ़ाने का प्रस्ताव कृषि विभाग ने तैयार किया है। श्री सिंह सेवानिवृत्ति के बाद पिछले करीब एक साल से जेएमटीटीसी में मानदेय पर काम कर रहे हैं। इसके लिए किसानों को कैसे ट्रैक्टर का वितरण किया जाए, इसकी तैयारी भी की जा रही है। प्रस्ताव तैयार किया जा रहा है कि किसानों को पैकेज में ट्रैक्टर दिया जाएगा। एक तय राशि में किसान ट्रैक्टर के साथ साथ उपयोगी यंत्र भी ले सकते हैं। हेमंत सोरेन ने गड़बड़ी की है तो जाना ही होगा जेल, बाबूलाल मरांडी। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने लोहरदगा में हुंकार भरते हुए कहा है कि डुमरी चुनाव जीतेंगे और हर हाल में जीतेंगे, भारी बहुमत से जीतेंगे। वहीं मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर प्रहार करते हुए बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि यदि मुख्यमंत्री ने गड़बड़ी की है तो उन्हें जेल जाना ही पड़ेगा।
उन्हें होटवार जेल जाना ही पड़ेगा। आखिर हेमंत सोरेन कब तक दौड़ लगाएंगे? बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि यदि हेमंत सोरेन ने गड़बड़ी नहीं की है तो उन्हें ईडी के सामने जाने में डर क्यों लग रहा है? उन्होंने कहा है कि जिस तरह से अपराधी बेलगाम हो चुके हैं उससे कानून व्यवस्था पर सवाल उठ रहा है। आम आदमी अपने आप को असुरक्षित महसूस नहीं कर पा रहा है। सीबीआई अब Ranchi पुलिस के अफसरों से करेगी पूछताछ। सीबीआई साहेबगंज में हुए अवैध खनन व उससे जुड़े सभी केस की जांच कर रही है। सीबीआई एसीबी की टीम इसी कड़ी में धुरवा थाने में विजय हांसदा से जुड़े केस में भी पुलिस अफसरों से पूछताछ करेगी। विजय हांसदा ने धुरवा थाना में ईडी के दो गवाहों अशोक यादव और मुकेश यादव के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई थी। इसी केस की जांच में पीई के तहत सीबीआई जांच कर रही है। इंस्पायर अवार्ड के लिए कम रजिस्ट्रेशन, समय बढ़ा। इंस्पायर अवार्ड मानक के लिए रजिस्ट्रेशन कराने को लेकर स्कूल बहुत गंभीर नहीं है। अभी तक काफ़ी कम स्कूलों ने रजिस्ट्रेशन कराया है। इसके लिए एक माह का समय और बढ़ा दिया गया है। अब 31 सितंबर तक स्कूलों को रजिस्ट्रेशन बढ़ाने के लिए निर्देशित किया गया है। बता दें, एक मई से रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू हुई थी और 31 अगस्त तक का समय स्कूलों को दिया गया था। प्रत्येक स्कूलों जिसमें छठी से दसवीं तक के को निर्देशित किया गया था कि पाँच पाँच विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन अवश्य रूप से कराए, लेकिन स्कूल इसे लेकर गंभीर नहीं है। रजिस्ट्रेशन कराने के मामले में पलामू जिला सबसे आगे है, जहां रविवार सुबह तक सत्ताईस सौ सैंतालीस विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। वहीं लातेहार में सबसे कम तीन सौ पैंसठ विद्यार्थियों का रजिस्ट्रेशन हुआ है। इस मामले में Ranchi के जिला शिक्षा पदाधिकारी ने स्कूलों को निर्देश दिया है कि जल्द से जल्द बच्चों को रजिस्ट्रेशन कराना सुनिश्चित करें। शिक्षक सम्मान की तैयारी पर मंथन, 3500 शिक्षकों ने कराया रजिस्ट्रेशन। शिक्षक सम्मान के सफल आयोजन के लिए पासवा वॉलेंटियर की बैठक रविवार को कचहरी रोड स्थित डॉक्टर रामेश्वर उरांव के आवास पर हुई। पासवा महासचिव फलक फातिमा की अध्यक्षता में हुई बैठक में तैयारियों पर चर्चा हुई। विभिन्न कमेटियों को उनकी जिम्मेदारी के बारे में बताया गया। महासचिव ने बताया कि 10 सितंबर को खेल गांव में सम्मान समारोह आयोजित होगा। इसमें प्रदेश भर के 5000 निजी स्कूलों के शिक्षकों को सम्मानित करने का लक्ष्य रखा गया है। बता दें, अब तक लगभग 3500 शिक्षकों ने अपना रजिस्ट्रेशन करा लिया है। बताया है कि शिक्षकों के सम्मान में कई प्रकार के सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाएगा। मुख्य अतिथि Jharkhand विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो होंगे। चंद्रयान मिशन के नाम पर पीडीएस डीलरों ने हड़पा लाभुकों का राशन। चतरा जिले के सिमरिया प्रखंड के डीलरों ने चंद्रयान मिशन में हुए खर्च का हवाला देते हुए लाभुकों से पाँच और दस किलो अनाज काट लिए, जिससे लोगों में गुस्सा है। लाभुकों ने बताया है कि कई डीलरों ने बताया कि चंद्रयान मिशन में सरकार का बहुत खर्च हुआ है, जिसके लिए अनाज में कटौती की जा रही है। रविवार को सुदूरवर्ती गांव हांगहे, लुपुंगा, गोटिया आदि गांव के लाभुकों ने एसडीओ सुधीर कुमार दास को आवेदन देकर सभी कार्डों में मात्र पाँच किलो अनाज देने की शिकायत की और डीलर के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। बता दें, पीरी पंचायत के मुखिया उमेश राम ने बताया है कि पूरे पंचायत में डीलरों ने अनाज की कटौती कर ली है, जिससे लाभुक आक्रोशित है, उन्हें जवाब देना मुश्किल पड़ रहा है। मैट्रिक व इंटर बोर्ड परीक्षाएँ फरवरी माह में, रिजल्ट जून तक। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक अगले वर्ष लोकसभा चुनाव को देखते हुए मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षाएँ फरवरी माह में आयोजित करेगा। इसे लेकर जैक ने एकेडमिक कैलेंडर जारी कर दिया है। बोर्ड परीक्षा का रिजल्ट मई जून तक जारी करने की योजना है। वहीं आठवीं की मार्च में और नौवीं की जनवरी में और ग्यारहवीं फरवरी में परीक्षाएँ होंगी। इसके साथ ही जैक की ओर से जारी सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन अब ऑनलाइन भी किया जा सकेगा। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो ने बताया है कि जैक 2024 के लोकसभा चुनाव को देखते हुए वार्षिक परीक्षाएँ फरवरी महीने तक ही खत्म करने की तैयारी में है। वहीं जिनकी परीक्षाएँ बच जाएगी वह जुलाई माह में ही होगी। हार्डकोर नक्सली जोसेफ मरांडी समेत दो गिरफ्तार। सीमावर्ती इलाकों में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत जमुई जिले के एसएसबी ने Jharkhand बिहार की सीमा पर स्थित भेलवा घाटी थाना क्षेत्र अंतर्गत गुनियाथर जंगल से हार्डकोर नक्सली जोसेफ मरांडी उर्फ गुरुजी को गिरफ्तार किया है। जोसेफ के विरुद्ध जमुई जिले के खैरा थाना में दो मामला सहित नक्सली वारदात से संबंधित कुल तीन मामले दर्ज हैं। पूछताछ के बाद उसे जेल भेज दिया गया है। गिरिडीह सांसद के बेरमो आवास पर जांच करने पहुंची पुलिस। 5 सितंबर को डुमरी में होने वाले उपचुनाव को लेकर चुनाव प्रचार के अंतिम दिन रविवार की देर शाम को गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी के बेरमो स्थित मकोली आवासीय कार्यालय में जांच के लिए बेरमो पुलिस पहुंची, लेकिन पुलिस यहां से किसी प्रकार की कोई भी चीज बरामद नहीं कर सकी। इसके बाद पुलिस वापस लौट गई। बता दें, सांसद प्रतिनिधि दीपक महतो ने कहा है कि पुलिस सिर्फ एनडीए के लोगों को परेशान कर रही है। आईएनडीआईए गठबंधन के नेताओं के यहाँ भी जांच होनी चाहिए। इधर गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी ने कहा है कि एनडीए के लोगों को डराया धमकाया जा रहा है, एक तरफा कार्रवाई हो रही है। बाबूलाल अपहरण की बात करते हैं, केस क्यों नहीं कराते? सुप्रियो भट्टाचार्य। झामुमो ने डुमरी उपचुनाव का प्रचार समाप्त होने के बाद चुन चुन कर भाजपा और एनडीए पर अटैक किया है। पार्टी महासचिव एवं प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा है कि बाबूलाल मरांडी ने डुमरी में अपने दो कार्यकर्ताओं के अपहरण की बात कही है। यह भी कहा है कि उन्होंने डीजीपी से बात की है। अजीब बात है, एक पूर्व सीएम ऐसा कर सकता है, अगर उसके दो कार्यकर्ताओं का अपहरण हुआ है तो उन्होंने किस थाने में प्राथमिकी दर्ज की है? इतना नियम तो वह जानते ही हैं और जानना भी चाहिए। दरअसल एनडीए अपने तीन तीन पूर्व सीएम, एक डिप्टी सीएम को मैदान में उतारने के बाद भी अपनी जीत सुनिश्चित नहीं कर पा रही। यही कारण है बौखलाहट में बिना हाथ पैर की बात कर रहे हैं।
कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने बाबूलाल को बताया एक हजार का पुराना नोट। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने रविवार को केंद्र और प्रदेश भाजपा पर जमकर निशाना साधा। राजेश ठाकुर ने बाबूलाल मरांडी पर निशाना साधते हुए कहा है कि बाबूलाल मरांडी एक हजार रुपये के पुराने नोट हो गए हैं, वे अब चलने वाले नहीं हैं। डुमरी उपचुनाव को लेकर उनके बयानों से लग रहा है कि वे हार रहे हैं, बौखलाहट में वे अनाप शनाप आरोप लगा रहे हैं। राजेश ठाकुर ने कहा है कि भाजपा के भ्रम में अब जनता आने वाले नहीं है। उन्होंने हाल ही में सिलेंडर की कीमतों में की गई कमी को सरकार की मजबूरी करार दिया है। उन्होंने कहा है कि अब आम जनमानस से दबाव पड़ा तो मजबूर होकर छोटी सी कमी की है। गढ़वा के अनहर गांव में बहुलता सर्वे में गड़बड़ी का ग्रामीणों ने लगाया आरोप। गढ़वा जिले के रंका प्रखंड क्षेत्र के दुधवल पंचायत के अनहर गांव के आंगनवाड़ी सेविका एवं सहायिका पद के लिए जातिगत बहुलता सर्वे में गड़बड़ी का आरोप लग रहा है। ग्रामीणों का आरोप है कि जिसकी संख्या सबसे कम है उसकी सीट आरक्षित कर दी गई। जो सर्वे हुआ है उसके अनुसार एससी की संख्या छियासी, एसटी की संख्या दो सौ सत्तावन एवं ओबीसी की जनसंख्या 460 है, मगर एससी सीट आरक्षित भी कर दी गई है। अनहर के ग्रामीणों ने इसका विरोध किया है और एक लिखित आवेदन बीडीओ सह बाल विकास परियोजना पदाधिकारी रंका गढ़वा डीसी और जिला समाज कल्याण पदाधिकारी को दिया है। दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ को लेकर अक्टूबर और नवंबर में ट्रेनें फुल। दुर्गा पूजा आने में अभी लगभग डेढ़ माह और दीपावली व छठ में ढाई माह का समय है, लेकिन महानगर, गांव व शहरों में रहने वाले लोगों ने ट्रेनों से जाने के लिए प्लानिंग शुरू कर दिया है। सूत्रों के अनुसार दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ को लेकर अक्टूबर और नवंबर में यूपी, दिल्ली, मुंबई और जम्मू सहित अन्य शहरों की ओर जाने आने वाली ट्रेनों की सीटें फुल हो चुकी है। दुर्गा पूजा 15 से 24 अक्टूबर तक है। वहीं 24 अक्टूबर को विजयादशमी है, जबकि दीपावली 12 नवंबर और छठ 17 नवंबर से नहाए खाए से शुरू होकर 20 नवंबर तक है। यूपी व बिहार जाने वाली ट्रेनों में 15 से 17 नवंबर तक सबसे अधिक वेटिंग है। महंगाई के खिलाफ 4 सितंबर को कांग्रेस का आंदोलन। देश में बढ़ती महंगाई को लेकर Jharkhand प्रदेश कांग्रेस ने केंद्र सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। कांग्रेस द्वारा केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए अब आंदोलन की रूपरेखा तैयार की जा रही है। इसी कड़ी में सोमवार को सभी जिलों में कांग्रेस महंगाई के खिलाफ आंदोलन करेगी। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि भाजपा गला घोंट कर दो बूंद पानी देने का काम कर रही है। कांग्रेस भवन में वे रविवार को संवाददाता सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। इसी मौके पर मारवाड़ी कॉलेज के मनोविज्ञान विभाग के असिस्टेंट प्रोफेसर राजकिशोर राम ने अपने समर्थकों के साथ कांग्रेस पार्टी की सदस्यता भी ग्रहण की है।
डुमरी में बेबी देवी के पक्ष में हेमंत सोरेन ने किया रोड शो। Jharkhand के गिरिडीह जिले में स्थित डुमरी विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव का प्रचार थमने से पहले सूबे के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने 12 किलोमीटर लंबा रोड शो निकाला। जिस वाहन पर Cm Hemant सोरेन सवार थे उस पर आगे बेबी देवी बैठी थी। वहीं ड्राइवर की बगल वाली सीट पर बैठकर वह लगातार लोगों का अभिनंदन स्वीकार कर रही थी। बता दें, डुमरी विधानसभा क्षेत्र में मुख्यमंत्री के रोड शो में Jharkhand के कई मंत्री भी शामिल हुए। सीएम के साथ खुली जीप पर गठबंधन में शामिल दलों कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल के नेता भी सवार थे। मुख्यमंत्री के साथ आलमगीर आलम, सत्यानंद भोक्ता और हफीजुल हसन मौजूद थे। सीएम ने हाथ में Jharkhand मुक्ति मोर्चा का झंडा थाम रखा था। साइबर अपराध पर लगेगा लगाम, खुलेंगे आठ नए साइबर थाना। Jharkhand में बढ़ रहे साइबर अपराध पर पुलिस नकेल कसने की पूरी तैयारी में है। इसे लेकर Jharkhand में आठ नए साइबर थाना खोला जाएगा। आईसी चार इसके लिए Jharkhand के अधिकारी को ट्रेनिंग देगा। बता दें, साइबर अपराधी पुलिस के लिए हर दिन नई चुनौती पेश कर रहे हैं। Jharkhand में पहले केवल जामताड़ा ही साइबर क्राइम को लेकर देश भर में बदनाम था, लेकिन अब धनबाद, देवघर और गिरिडीह जैसे शहरों से भी साइबर गिरोह का संचालन शुरू हो गया है। ऐसे में Jharkhand में साइबर अपराध पर नकेल कसने के कवायद के तहत आठ नए जिलों में नए साइबर थाने खोलने की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। धन्यवाद।